हेलो जी सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मैं यूट्यूब चैनल kamal dairy farm house में आपका स्वागत है। तो प्यारे किसान भाइयों, आज का बहुत ही बढ़िया वीडियो होगा। आज का live milking मैं आपको दिखाऊंगा। प्योर अजमेरी नस्ल की कऊ है। अडर दे की बहुत ही ज़बरदस्त है, हाइट दे के बहुत ही अच्छी है। बाल्टी पूरी खाली देख सकते हैं आप। सत्रह लीटर की बाल्टी है किसान भाइयों, और देखते हैं कितनी खाली रहती है। भाई साहब ने दूध निकालना स्टार्ट हो चुके हैं। आप जरूर रहे हमारे वीडियो के अंत तक, ताकि आपको पता चल सके कि हमारी इस गौमाता के कितना दूध होता है। ये प्यारे किसान भाइयों वही गौमाता है जो दो बच्चों को जन्म दिया था। आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं, इसके दो बच्चे थे और बहुत ही अच्छी गौमाता है। इसका मैंने आपको नाम भी बताया था पहले वीडियो में, महारानी इसका नाम है। और महारानी आज देखते कितना दूध देती है। बहुत ही ज़बरदस्त आज इसका milking रहेगा। अभी मात्र बच्चा दिए हुए एक महीना हुआ है और देख सकते हो आप, बहुत ही ज़बरदस्त हाइट देख के हाइट बहुत ही अच्छी, अडर बहुत ही अच्छा अडर है, एकदम अच्छी पावर से गाय की गौमाता की बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त। सींग दे की सींग बहुत ही बढ़िया है, आप देख सकते हैं। हाइट बहुत ज़बरदस्त है गौमाता की, बहुत ही बढ़िया है। और वीडियो को अंत तक जरूर देखें किसान भाइयों, ताकि आपको पता चल सके कि हमारी महारानी के आज कितना दूध होगा, एक टाइम का कितना दूध होगा, देखते हैं। और बहुत ही ज़बरदस्त आज का वीडियो होगा। live milking चल रहा है किसान भाइयों, आपके सामने पूरा हम दिखा रहे हैं प्रूफ। बहुत ही ज़बरदस्त होगा वीडियो। बहुत ही शानदार वीडियो है किसान भाइयों। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आपको ऐसी जानकारी हमेशा मिलती रहे। और बहुत ही शानदार वीडियो है, वीडियो का अंत तक ज़रूर देखें प्यारे किसान भाइयों। आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। इस चैनल के माध्यम से फार्म हाउस की आपको पूरी जानकारी मिलेगी। फार्म हाउस कैसे खोलना है, कितनी गायों से स्टार्ट करना है, फार्म हाउस पर कऊ लाए या भैंस, किसमें अच्छा मुनाफा है, वो भी हमने वीडियो अपलोड कर दिया है। आप जाके हमारे यूट्यूब चैनल kamal dairy farm में आप सर्च करके आप देख सकते हैं कितनी गायों से फार्म स्टार्ट करना चाहिए। शुरुआत में हम कितनी गायें लेकर आए ताकि हम आप, हमें आप मतलब कि अच्छा मुनाफा प्राप्त हो। कौन से समय में या कौन से मौसम में फार्म हाउस खोलना चाहिए ताकि अच्छा मुनाफा और हमारा फार्म हाउस सक्सेस हो जाए। बहुत ही ज़बरदस्त आपको आज का वीडियो रहेगा। मैं आपको हमेशा किसान भाइयों ज़्यादातर मैं आपको live milking के वीडियो अपलोड करता हूँ ताकि उससे पता चल सके कि हमारे प्यारे किसान भाइयों को कि जो गौ माता होती है या उसकी कैपेसिटी, जो भी दूध की जो milking उसकी जो कैपेसिटी होती है वो कितने लीटर तक होती है, ताकि हमें, हम किस प्राइस में गौ माता खरीदनी चाहिए, कितने लीटर तक हमें वो गौ माता खरीदनी चाहिए और क्या प्राइस में और कितने लीटर वाली गौ माता हमें मिल जाएगी। और ये जो हमारी महारानी है, इसका अभी पहले ब्यात में जो इसका दूध था वो 9 से 10 लीटर था, अभी चौथे ब्यात में है अभी। और आप देख सकते हैं अभी कितना लीटर milking हमें देगी। और देखते हैं बहुत ही अच्छे स्टाइल से भाई साहब दूध निकाल रहे हैं। और एक मेन आपको तो मैं टॉपिक बताऊंगा वो है कि आज का जो, जो आजकल के युवा है जो फार्म खोलते हैं वो उन्होंने जो जब भी वो शुरुआत करते हैं तो एक या दो गाय से शुरुआत करते हैं। तो प्यारे किसान भाइयों, आपको एक या दो गाय नहीं लानी। अगर आप एक या दो गाय लेकर आओगे तो आपको क्या है कि मान लो कि आपके एक गाय के एक टाइम का 8 से 9 लीटर, मान लो आपके एक कौ है उसके एक टाइम का 10 लीटर दूध हो रहा है <coughs> तो उससे आपको क्या होगा किसान भाइयों, दोनों टाइम का अगर मान लो कि आपके पास 20 लीटर दूध है, अगर उन दोनों टाइम का अगर आपके पास कौन सा एरिया है उस एरिया में क्या भाव में जो गाय का दूध है वो क्या भाव में मिलता है। मेरे हिसाब से तो कई शहरों मैंने देखा है तो 40, 45, 50 बजे यही भाव रहता है। तो मान लो कि आपके कोई क्षेत्र है तो उसमें मान लो कि आपके 45 का भाव जा रहा है, ठीक है ना, उसमें आपको मान लो एक टाइम का आपके 10 लीटर दूध हो रहा है तो उसके हिसाब से आपके साढ़े चार सौ रुपये एक टाइम का हो गए, तो यानी कि दिन भर के आपके 900 रुपये हो गए है। तो उन 900 रुपये से आप जो पूरा खर्चा निकालोगे ना गौ माता का, मतलब कि दिन भर में चारा कितना खाया, इसको हम फीड में क्या क्या खिलाए और उसकी देख रेख हमने किस आधार पर की, तो उसका जो खर्चा होता है वो आपको फिर मुनाफा नहीं मिलेगा उसमें, क्योंकि आपके पास एक गौ माता है। अब एक गौ माता से आप कितना मुनाफा प्राप्त कर लोगे।
इसलिए फिर मान लो कि आप हो तो आपका भी लगभग हाजिरी, अगर आप भी या कोई बिजनेस करते हो और या मतलब आप किस अलग जगह अगर आप कार्य जाते हैं तो आपके लगभग पाँच सौ रुपये प्राइस मान लो दिन भर की। तो अगर वो भी अगर आपके पाँच सौ रुपये उसमें जोड़ देते हैं तो लास्ट में बचते हैं आपके चार सौ रुपये। उन चार सौ में से आपकी गौमाता के जो फीड में आप क्या क्या खिला रहे हो वो आपका बजट माइनस में चला जाएगा। मैं आपको ये वीडियो एक अपलोड करूँगा कि कितनी गौमाता रखनी चाहिए, और <clears throat> आप हमें कमेंट में बताइए कि हमें कौन सा वीडियो अपलोड करें, आपको किस चीज़ की जानकारी चाहिए, वो हम वीडियो अपलोड ज़रूर करेंगे। और आप देख सकते हैं किसान भाइयों, लगभग 12 से 13 केजी प्लस इसका जो milking है, और आप देख लो आसानी से 12 से 13 लीटर आज हमारे महारानी ने milking दिया। बहुत ही ज़बरदस्त आज का वीडियो है।